हाई फ्रेंड्स मैं आपके साथ प्रसांद दन्दी ऑनलाइन बैंकिंग में कैसे पैन काट और हांदर काट अब लिंक कर सकते हैं यह देख लीजिए मैं Google पर आया और वहां पर टाइप कर दिया Online SBI देखिए यह आ गया और उस पर हम क्लिक कर देते हैं और पहली Online SBI है सुन कर देते हैं यह पार्सोनल बैंकिंग है यह और यह लॉगिन नीव वर्शन और लॉगिन है और लॉगिन लाइट है हम login new version पर click कर देते हैं और यह देखिए right side पर continue to login इसके हम click कर देते हैं और username जो आपको online बंगी का username है उसको type करना है मैं blur कर देता हूँ यह personal data है इसलिए मैं blur कर देता हूँ और username type करने के बाद आपको password type करना पड़ेगा मैं password type कर रहा हूँ और उसके बाद login पर click कर देते हैं अब देखिए आपका जो bank account है वो खुल गया और profile पर जाईए और देखिए pen registration यह profile password मंगड़ा है profile password जो आपका है internet banking का वो आप type कर देजिए टैप करने के बाद आप submit में क्लिक कर देजिए जैसी होगा और देखिए आपका चीप नमर और pen registration और pen registration क्लिक कर देजिए और pen नमर मंगेगा आपका जो pen number है वो आप type कर देजिए मेरा जो pen number है मैं वो type कर देता हूँ आपका जो भी है pen number को आप type कर देजिए उसके बाद re-enter pen number और दुस्री बाद आप कोई pen number जो आपका है वो type कर देजिए आप सब्मिट में क्लिक कर देजिए और देखिए यह आपका नेम दिखाएगा और pen number दिखाएगा उसके बाद आपको क्या करना है यह confirm पर आप क्लिक कर दिए जैसे आप confirm पर क्लिक करेंगे आपका जो mobile number रेइस्टर है और banking में उस पर एक message आएगा उस पर यह high security password और bank की तरफ से देगा देखिए मेरा आगा है मैं यह type कर देता हूं आपका जो message है और आप टाइप कर दीजे हाई security password का और उसके बाद confirm पर क्लिक कर दीजिए और देखिए यह और पैन आपडेट रिक्वेस्ट रेफरेंस नंबर दे दिया है यह आपका काम हो गया उसके बाद अब हम जा रहे है आधार काट को कैसे लिंक करेंगे देखिए नीचे नीचे और नीचे देखिए लिंक यह और आधार नमबार इसको क्लिक कर देता हूं फिर पूपाइल पास्वान मंगेगा मैंने साथ गलत लिख दिया और अब यह उत दिखिए आपका टश्ण आपकोनर सेट कर लीजो ऊपिस तुर्ण को मोवाइल नमबार अपण आप आ जाये गाइगा उसके बाद आपको अपना अधार नंबर, जो बार्व जिट का है, वो टाइप कर देना है. मेरा जो अधार नंबर है, मैं वो टाइप कर देता हूँ. और कॉंपार्म अधार नंबर, उसको भी आपको टाइप करना परेगा. फिर से, आप टाइप कर लीजिए टाइप करने के बाद आप साब्मिट में क्लिक कर दिए और फिर से आपको एक मैसेज रहेगा जो आपका बैंक अकाउंट के लिंक में है और वान डाइम पासवर्ट आपको जो आया वो यहाँ पर टाइप कर दिजिए इसके बाद आप कांफर्म कर दिजिए देखिए यह रेफरेंट नमबर दे दिए और यह कॉंपलिट हो चुका थैंक यू दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा और यहाँप देखिए लॉग आउट पे आप क्लिक कर द कुछ भी करें थैंक यू